नमस्कार मित्रों, ओम शांति। आज का विजय मंत्र है, जिन रिश्तों का आधार ही किसी न किसी प्रकार का स्वार्थ या किसी भी विकारों के कारण ग्रसित है, वह रिश्ता अधिक देर टिक नहीं सकता। सच्चा रिश्ता आत्मा से आत्मा के संबंधों से बनता है। इसलिए चंचल मन का शुद्ध विचारों से भरपूर होना अनिवार्य होता है। कहाँ भी जाता है, स्वार्थ के रिश्ते एक रेत के ऊपर जैसी कोई इमारत बनाई जाए और तूफान आने के बाद वो इमारत ढह जाती है, उसी रीति से जिस संबंधों में, जिस रिश्तों में स्वार्थ भरा हुआ है, वो ज़्यादा देर टिक नहीं सकते। और निस्वार्थ रिश्ते कितना भी प्रयास करो, टूटते हुए भी टूट नहीं सकते। आपने आज समाज के अंदर, परिवार के अंदर देखा होगा कि निस्वार्थ प्रेम की जगह हर व्यक्ति के अंदर एक स्वार्थ की भावना निर्माण हुई है। प्रेम की भावना समाप्त हुई और उसकी जगह स्वार्थ ने ले ली, इसलिए आज आत्मा आत्मा से दूर हो गई है। आत्मा का आत्मिक नाते से जो संबंध होना चाहिए था, जो वास्तविक सत्य है, शाश्वत है, और वही संबंध अविनाशी है, अटल है और वही अंत तक टिक सकता है। इसलिए सच्चा रिश्ता निभाने के लिए हमारे मन की शुद्धता चाहिए, मन की स्थिरता चाहिए। ये जो मन की जो चंचलता है वो मनुष्य को भटका देती है। बने बनाए रिश्तों को खत्म करने के लिए व्यक्ति को एक स्वार्थ, कोई भी स्वार्थ निमित्त बन जाता है, जहाँ बनी बनाए रिश्ते स्वार्थ या गलतफहमी से दूर हो जाते हैं। रिश्तों में जो आज मिठास है वो समाप्त हो जाती है। इसीलिए हर एक को अपने जीवन में, परिवार में विजय को प्राप्त करने के लिए सुबह सुबह अपने मन में, बुद्धि में शुद्ध विचारों को, उसका स्टॉक अपने पास रखो और भरपूर करो। तो ये जो शुद्ध विचार है कि सब मेरे अपने हैं, सब ईश्वर के संतान हैं, सारा परिवार जो है वो मेरा है। ये शुद्ध विचारों की भावना ऐसा काम करेगी कि जो अनचाहा भी आपको चाहने लगेगा। आपके जीवन के अंदर कोई भी अगर स्वार्थ नहीं है, सबके प्रति निस्वार्थ भावना है, तो ये निस्वार्थ भावना सभी को एकता में, एक सूत्रता में बांधेगी। इसीलिए हमें इस बात का ध्यान रखना है कि रिश्तों को टिकाने के लिए, रिश्तों को बिखरना नहीं देना है, उसके लिए एक सच्चाई का, निस्वार्थ भावना का, निस्वार्थ प्यार का आधार उसको अगर हम बनाएं तो निश्चित ही हमारे रिश्ते बेहद मजबूत होंगे और हम उस खुशी और आनंद का लाभ ले पाएंगे और सदा विजयी बन के आगे बढ़ेंगे। Thanks to all, best सबको ओम शांति।